मिलिंग प्रोसेस में ग्रेन को इंटेक हुपर में डाला जाता है जो बॉकेट इलेवेटर से जुड़ा होता है बॉकेट इलेवेटर के काम इंटेक हुपर में जो ग्रेन है उसे कैरी करके हुपर में भेजता है होपर से ग्रेन प्री किलिनर में जाता है जहां ग्रेन में मिक्स फोरेन पार्टिकल जैसे बड़ा पत्थर रसी के टुकरे घास पुवाल अलग होता है ग्रेन प्री किलीन होने के बाद मेगनेटिक सेपरेटर में जाता है जहां ग्रेन में महजूद लोहे के टुकरे कील को मेगनेट के द्वारा अलग किया जाता है Magnetic separation के बाद grain the stoner में जाता है जहां grain से stone और dust separate होता है यहां आप animation के द्वारा समझ सकते हैं कि grain से stone कैसे separate होता है grain से stone अलग होने के बाद grain पीछने के लिए तयार हो जाता है जो bucket elevator के द्वारा हूपर में जमा होता है जहां से grain मिल में पीछने के लिए जाता है मिल में grain पीछने के बाद floor conveyor के द्वारा vibro screen में जाता है जहां course size का floor उपर वाले sieve से अलग हो जाता है और नीचे से desire size का floor प्राप्ट होता है जो bucket elevator के द्वारा silo में जमा होता है जहा कर दो में जमा हम जितौब लिए यारा हुआ है ज Optimus One